One rank one pension के लिए लड़ने वालों के लिए खुस ख़बरी ये है कि पूर सैनकों ने महाकुम की तयारी कर दिया यानि की आणि कि आप सारे पूर सैनक एक साथ मिलकर वारोपी की विसंतियों की जो लड़ाई है उसको लड़ने की तयारी में जुट गहे हैं और अपनी मंजल के बहुती नजदीक पहुच चुके हैं। नए साल में इस रेल डो को आंदोलन ने सरकार के साथ साथ सभी पूर सेनिक संगटनों की भी नीन हराम कर रखी है। इन संगटनों को लगता है यदी रेल डो को आंदोलन सफल हो गया, तो इन संगटनों का अस्तितव खत्रे में पड़ जाएगा। और इसी वज़े से ये एक हो जाओ, एक हो जाओ का राग अलाप रहे हैं वैसे तो देश में हजारों पूर सेनिक संगठन है लेकिन इन में मुख्य रूप से तीन-चार संगठनी हैं जो राष्टे स्तर पर उभर पाए हैं ये तीन-चार संगठनों के नाम है साबका सेनिक संगठ स्मीती जो की ग्राउंड में काम कर रही है यानि पिछली ग्यारा महिनों से जंतर मंतर पर अपना O.O.P. विशंकतियों को लेकर और सेनिकों की जायज हकों की मांगों को लेकर धना लगाए भी हैं वहीं Voice of Ex-Servicemen जो की कोर्ट केसिस के दवारा पूर सेनिक जवान जेशियों के हक की बात करती है तीसा संगठन है Indian Veteran Organization जिसके बारे में सभी को पता है कि ये संगठन अपसरों और सरकार की मदद से चलता है ये सभी को पता है क्योंकि इनका काम करने का त्रीका जो है उसमें बगएर सरकार और अपसरों के सहयों के इनका काम नहीं चल सकता इनका काम ही इस परकार का है मैं यह नहीं कह रहा कि Indian Veteran Organization खराब संगठन है या जवान जेशियों के लिए काम नहीं करता उनका जो काम है वो अलगत रहे का है और सकार और अपसरों के बिना उनका काम नहीं चल सकता और चोथा संगठन है फेडेशन ओफ वेटर्न एसोशेशन जो की हम सभी को पता है कि साबका सेनिक संगर समीती नहीं इस फेडेशन ओफ वेटर्न एसोशेशन को पैदा किया था और इनके आफसी मत बेदों के कान उसको लंगड़ा करके साबका सेनिक संगस्मीती ने छोड़ दिया था साबका सेनिक संगस्मीती के अलावा सभी संगठन अभी तक सोय वे थे और सभी को पता है कि अभी एक महीने के अंदर चुनाव की आचार सहीता लग जाएगी और ये पिछले दो तिन महीने से जूम मिटिंग फीजिकल मिटिंग कर रहे हैं लेकिन नतीजा कोई निकल कर सामने बाहर नहीं आ रहा है इंडियन वेटरन और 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 एक साथ आए हैं ना कर दिया और उनका कोई नुमाइदा उस मिटिंग में नहीं पहुचा वहीं FVA इंडियन वैटर्न और्गनाइजेशन की तरफ से हरियाना के परदेश अध्यक्स मलिक साब और साब का सेनिक संगर समीती उसमें जरूर पहुची थी लेकिन गरम दल वे नरम दल की नीतियों की वज़े से इनके अंदर आपस में कोई शेहमती नहीं बन पाई अभी FVA आज फिर से एक जूम मिटिंग करने जा रहा है और लगता है कि चुनाव आचार सहीता लगने तक इनकी एकता की कोशिश ऐसे ही चलती रहेगी और कोई नतीजा आने की संभावना बहुत कम है अंब्रेला के नीचे आकर काम करने के लिए वहां से अब बात आगे बढ़ चुकी है और कल फिर एक बार मीटिंग हुई तो कल की जूम मीटिंग में फेडरेशन की तरफ से स ओगिंदर सिंग सेंगर साब और उनकी टीम संभलेथ हुई जैहिंद फाउंडेशन जम्मू की तरफ से तरसीम जी ने पार्टिशिपेशन किया वो संभलेथ हुए और एक सर्समें सोसाइटी और हेल प्लैन दिल्ली की तरफ से दंदन सिंग रावत जी वहां से संभलेथ और संयुक्त जवान मोर्चा पंजाब की तरफ से फिलाइंग ऑफिसर्स कमल जी और गुलाव सिंग जी संभलेथ हुए और पूर सैनिक संयुक्त संग्ठन की तरफ से सिरी राम सिभारे जी संभलेथ हुए और फेडरेशन ऑफ जेशो ओवार्स हिमाचल पिर्देश की संग्ठन के अध्यक्स कैप्टन जग्दीश वर्मा ने एलान कर दिया कि वो साब का सेनिक संग्ठ समीति के साथ एक जनवरी को रेल रेलो को आंदोलन में सेयोग करेंगे आई एक मिटिंग हम लोग कर रहे हैं वो है वन रेंक वन पैंशन के उपर हमारी बहुत सी उसमें विसंक्तियां डवलप हुई हैं जो कि हम बीस फेवरी से लगातार जनतर मंतर में और भूगरतार पूरे देश में कर रहे हैं मेमरन्नम दे रहे हैं MP के माधियम से डिस्टि पर शुरू होगा उसमें ब्लैक डे अब्जर्व करना है और उसके साथ ही उन्होंने कई जगाओं में जो है ग्यारा में बोल रहे थे लेकिन पहले जो है अभी पूरे पूरे इंदोस्तान में उन्होंने ट्रेन को अबरफ्ट करना है उसके बारे में बताएंगे नहीं पह जगदिश वर्मा साब की बाते सुनी वहीं इंडियन वैटर्न ओर्गनाइजेशन के हरियाना के प्रदेश देक्स मलिक साब भी अपनी तरफ से कोशिस कर रहे हैं और उन्होंने कल हिशार में एक मीटिंग की आईए सुनते हैं उन्होंने क्या का साथियों आज हम हिशार जिले के अलग-अलग संग्ठनों से और पूरू सेनिकों से रूबरू हैं हमारी इस मीटिंग का मकसद है ओ और ओपी दो में जो भी विशंक्तिया हुए हमारे जवान जेश्योज और वीर नारियों के साथ दो दोखा हुआ है सरकार ने अभी तक हमारी कोई सुनवाई नहीं की है तकरीवन एक साल से जंतर मंतर पर धर्ना परदर्शन चल रहा है राम निला ग्राण में रेली कर चुके हैं 20 फरवरी को जंतर मंतर पर रेली कर चुके हैं 12 मार्च को जंतर मंतर पर रेली कर चुके हैं और 17 सितंबर को रिवाडी के मैदान में बहुत बड़ी रेली करके और अलग अलग माध्यम से माननिये परदान मंतरी माननिये रक्षय मंतरी और माननिये राश्पती मोध्या को हम ग्यापन दे चुके हैं लेकिन सरकार ने अभी तक हमारी कोई सुनवाई नहीं की है अभी जो ये मीटिंगें चल रही है और आज की मीटिंग का जो मकसद है सभी पूरो सेनिक परिवारों को भारत वर्स के जितने भी पूरो सेनिक हैं उनको एक मंच पर लाना एक फ्रंट त्यार करना जिसका कोई भी अद्देक्स नहीं हो एक कोर कमेटी त्यार हो और उनकी सला से ही एक ही कॉल पर हम कोई भी धरना परदर्शन या रेली करें यह रणनिती अगले तीन या चार दिन में नौ वर्ष के पर्थम सप्ता में ही इस फ्रंट की गोशना की जा होगा ना कि अलग अलग संग्ठनों के कोई लोगो या जंडे होंगे आप सभी के सहयों की जुरूत है जब तक हम एक नहीं होंगी तब तक सरकार हमारी बात हैं नहीं सुनेगी आप सभी यहां पर अपना कीम्ती समय निकाल कर पहुंचे और सभी ने इतने अच्छे के लिए तैयार हैं और आज की सभा के जो चेर्मेन है कैप्टन ठकीचन साहब जिन्होंने अलग अलग जगे से पूरु सेनिकों को बुलाया और इस सभा को सफल बनाने में अपना सहयोग दिया मैं उनका भी बहुत बहुत आभाद वैक्त करता हूं और आप सभी का धन्यव सभाद और आपने जो हमें सहयोग देने का वादा किया है मैं यकिन करता हूं कि आप उस पर खरे उतरेंगे और पूरु सेनिक प्रिवार का हाथ मजबूत करेंगे जय हिंद जय भारु सेनिक भायों अभी आपने मलिक साब को सुना जो कि इंडियन वैटन ओरिनाजेशन के ह वारुप है कि यह संगठन पिछले ग्यारा महिनों से कहां सोय वे थे और यह हमारी एक जनवरी की देर लोग को आंदोलन की काल को तोड़ने के लिए इखटा होने के नाम पर यह साजी से रत रहें ताकि देर लोग को आंदोलन फेल हो जाए कि वहां पर रख्या गया यह कि पहले बाद तो यह कि तुमने एक जनवरी से पहले यह मीटिंग क्यों रखी तुम ऐसे क्यों हर बार ऐसी क्यों करते हो तुम क्यों तुम सरकार के इसारे पे तुम यह खेल खेल रहें उसे निकों के साथ अगर तुमने मीटिंग रखी भी तो तुम जिम्मेवारी लेने के तो सेनिक भाईयो ये थी पूरी खबर आपको ये खबर कैसी लगी और आप सेनिक एकता के बारे में क्या सोचते हैं कोमेंट बोक्स में जरूर लिखे और वन रैंक वन पैंशन के लिए चल रहे आंदोलन से जुड़ी खबरों को जानने के लिए मेरे चैनल को शेर सब्सक्राइब और लाइक जरूर करे थेंक यू धन्यवाद जै हिंद जै भार्त